Hello everyone, welcome to Study Time Only. Today is Tuesday, 26th May 2020 and the Hindu vocabulary discussion में हम देख लेते हैं आज हमारे कौन-कौन से न्यू वर्ड्स हैं जो हमें डिस्कस करने हैं। सो, यहाँ हमारा पहला वर्ड है हाइक। ये एक वर्ब फॉर्म है, इसका मतलब होता है वृद्धि कर होना, मतलब कि increase. Synonyms क्या हैं इसके? Rise up, put up. Rise up का मतलब होता है कि ऊंचाई बढ़, मतलब ऊंचाई की तरफ बढ़ना, राइज होना, वृद्धि करना। और पुट अप का मतलब होता है सेम, कि मतलब ऊपर की ओर आगे बढ़ना। Antonyms क्या है इसके? lower. lower का मतलब होता है नीचे, मतलब कि नीचे जाना। एग्जाम्पल इसका क्या है? The government hiked up the price of milk by forty percent. Government ने क्या किया, जो मिल्क का प्राइस है उसे फोर्टी परसेंट बढ़ा दिया, उसमें उसमें क्या कर दी, वृद्धि कर दी फोर्टी परसेंट की। नेक्स्ट वर्ड की तरफ मूव करते हैं। हमारा नेक्स्ट वर्ड है डिस्प्यूट। ये एक नाउन वर्ड है, इसका मतलब होता है विवाद। इंग्लिश में मीनिंग है इसका debate. Synonyms क्या है इसके? समानार्थी शब्द सेम, discussion, disputation. Discussion का मतलब क्या होता है कि किसी भी बात को लेकर discussion होना, मतलब कि अगर दो पार्टी है तो किसी भी बात को लेकर उनके बीच में कोई बात चल रही है तो दोनों पार्टी उस चीज़ से एग्री नहीं कर रहे हैं, तो उनके बीच में क्या हो रहा है, एक discussion हो रहा है, विवाद हो रहा है। और disputation का मतलब होता है वाद विवाद, सेम मतलब कि दो पार्टीज के बीच में क्या होना, वाद विवाद होना। Antonyms क्या है इसके? agreement. Agreement का मतलब होता है समझौता, मतलब कि दो, अगर हम जैसे कि आपने अभी एग्जाम्पल लिया था कि दो पार्टीज के बीच में क्या हो रहा है, डिस्प्यूट हो रहा है, ठीक है, discussion हो रहा है, बट क्या हो गया, ये दोनों उस चीज़ पर किसी भी जिस बात पर वो लड़ रहे थे उस पर मान गए, तो उनके बीच में क्या हो गया, agreement हो गया, समझौता हो गया। हम इस वर्ड का सेंटेंस में यूज देखते हैं। A territorial dispute was held between the two countries. जो टेरिटोरियल डिस्प्यूट था, डिस्प्यूट था, विवाद था, वो जो दो कंट्रीज थी उनके बीच में हुआ। नेक्स्ट वर्ड की तरफ मूव करते हैं। हमारा नेक्स्ट वर्ड है मोटेरो, moratorium. ये एक नाउन वर्ड है, इसका मतलब होता है रोक। Synonyms क्या है इसके? Ban, prohibition. Ban का मतलब क्या होता है? लीगली प्रोहिबिट, मतलब कि लीगली किसी चीज़ पर रोक लगा देना। और prohibition का मतलब होता है कि रोकना, किसी भी चीज़ को रोकना। Antonyms क्या है इसके? renewal. Renewal का मतलब होता है कि किसी भी चीज़ का नवीनीकरण करना, मतलब कि एक टाइम तक आ, उसे क्या देना, वैलिडिटी प्रोवाइड करना। एग्जाम्पल देखते हैं इसका हम। अब moratorium was decided on the use of drift nets. क्या जो नेट्स हैं उन पर जो ड्रिफ्ट है, drift nets हैं, उनके यूज़ पर क्या करना है, वो डिसाइड करें कि इस पर हम क्या करें, रोक रोक लगा दें।
नेक्स्ट वर्ड की तरफ मूव करते हैं। हमारा नेक्स्ट वर्ड है promulgate। ये एक वर्ब फॉर्म है। इसका मतलब होता है घोषणा करना, मतलब कि पब्लिसाइज। Synonyms क्या है इसके? समानार्थी शब्द स्प्रेड, कम्युनिकेट। स्प्रेड का मतलब होता है फैलाना, मतलब कि किसी भी चीज़ को अगर कोई न्यूज़ है या कुछ भी है तो उसको पूरी चारों तरफ फैला देना। और कम्युनिकेट का मतलब क्या होता है कि अगर हमसे किसी ने कोई बात बोली तो हमने उसे क्या किया, दूसरे पर्सन को जाकर बता दी, दूसरे पर्सन ने उसे किसी थर्ड पर्सन को बताई, थर्ड पर्सन ने किसी फोर्थ पर्सन को बताई, तो इस तरीके से क्या हुआ, कम्युनिकेशन हुआ, तो चीज़ें क्या हो गई, फैल गई। Antonyms क्या इसके? कंसील। कंसील का मतलब होता है छिपाना, मतलब कि किसी भी चीज़ को हाइड करना। हम इस वर्ड का सेंटेंस में यूज़ देखते हैं। These objectives have to be promulgated within the organisation. जो ये ऑब्जेक्टिव्स हैं उनको क्या करना चाहिए, उनकी घोषणा करनी चाहिए with in the organisation, organisation के अंदर, मतलब कि ऑर्गेनाइजेशन जो है तो जो हमने ऑब्जेक्टिव्स रखे हैं तो उनका क्या करना चाहिए, उन्हें उनकी घोषणा करनी चाहिए। नेक्स्ट वर्ड की तरफ मूव करते हैं। हमारा नेक्स्ट वर्ड है डाइवर्स। ये एक एडजेक्टिव वर्ड है। इसका मतलब होता है विविध, मतलब कि वेरियस। Synonyms क्या है इसके? मैनी, सन्ड्री। मैनी का मतलब क्या होता है? अनेक, मतलब कि चीज़ें एक से ज़्यादा हों। और सन्ड्री का मतलब होती है वेरियस काइंड्स, मतलब कि सेवरल, मतलब कि चीज़ें एक से ज़्यादा हों। फॉर एग्जांपल हमारे पास दस पेन है तो वो क्या है, एक से ज़्यादा है। Antonyms क्या है इसका? सिमिलर। सिमिलर का मतलब हो जाता है एक जैसा, मतलब कि समानता। एग्जाम्पल देखते हैं हम इसका। India has a huge culturally diverse population. India की जो पॉपुलेशन है वो बहुत ज़्यादा कल्चरली डाइवर्स है। जो हमारा इंडिया है कल्चरली बहुत ही ज़्यादा डाइवर्स है, मतलब कि इंडिया के आपके इंडिया के हर कोने में आपको अलग अलग कल्चर कल्चर के लोग मिलेंगे। तो इंडिया एक कैसी कंट्री है, डाइवर्स कंट्री है। हम नेक्स्ट वर्ड की तरफ मूव करते हैं। हमारा नेक्स्ट वर्ड है एम्बार्क। ये एक वर्ब फॉर्म है। इसका मतलब होता है शुरू करना, मतलब कि बिगिन, किसी भी चीज़ को स्टार्ट करना। Synonyms क्या है इसके? स्टार्ट, कॉमेंस। स्टार्ट का मतलब क्या होता है? शुरुआत करना। और कॉमेंस का मतलब भी होता है शुरू करना, किसी भी चीज़ की शुरुआत करना, बिगिन करना। Antonyms क्या है इसका? एंड। एंड का मतलब क्या होता है? अंत, मतलब कि अगर हमने किसी भी चीज़ को स्टार्ट किया है, उसकी शुरुआत की है, कमेंस किया है, तो अब उसका क्या कर रहे हैं हम, उसका एंड कर रहे हैं, उसका अंत कर रहे हैं। एग्जाम्पल में हम इसका यूज देखते हैं। She embarked on a new career. उसने क्या किया, न्यू करियर की तरफ एम्बार्क करी, मतलब कि न्यू करियर की उसने शुरुआत करी। हम नेक्स्ट वर्ड की तरफ मूव करते हैं।
हमारा नेक्स्ट वर्ड है मैसिव। ये एक एडजेक्टिव वर्ड है। इसका मतलब होता है विशाल, मतलब कि ह्यूज। Synonyms क्या है इसके? इनॉर्मस, गिगनेटिक। इनॉर्मस का मतलब क्या होता है? इनॉर्मस का मतलब हो जाता है भारी, मतलब कि कोई भी चीज़ साइज में बहुत ही ज़्यादा बड़ी हो या उसका जो वेट हो वो बहुत ही ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा हो। गिगनेटिक का मतलब क्या होता है? विशाल, मतलब कि ह्यूज, जैसा कि हमने इधर देखा। Antonyms क्या है इसके? टाइनी। टाइनी का मतलब होता है छोटे छोटे, मतलब कि बहुत ही जो छोटा होता है उसे हम कहते हैं टाइनी। और इसका एक और मीनिंग हो सकता है स्मॉल। एग्जाम्पल में हम इसका यूज देखते हैं। I saw a massive rampart of stone. मैंने क्या देखा? एक स्टोन का रैम्पार्ट देखा, बहुत ही बड़ा, कि जो बहुत ही ज़्यादा विशाल था, ह्यूज था। नेक्स्ट वर्ड की तरफ हम मूव करते हैं। हमारा नेक्स्ट वर्ड है अंडरस्कोर। ये एक वर्ब फॉर्म है। इसका मतलब होता है बल देना, मतलब कि हाईलाइट, किसी भी चीज़ को हाईलाइट करना। Synonyms क्या है इसके? Underline, play up. Underline का मतलब क्या होता है कि किसी भी चीज़ को क्या कर देना, एक लाइन कर दिया और इसके बीच में हमने इसको कवर अप कर दिया कि ये चीज़ इससे आगे ना जा पाए। तो अंडरलाइन का मतलब हो गया रेखांकन कर देना, हमने उस पर अंडरलाइन कर दिया। फॉर एग्जांपल हम जब बुक्स रीड करते हैं तो हम उसमें क्या करते हैं, अगर जो लाइन हमें अच्छी लगती है, जो सेंटेंस अगर हमें अच्छे लगते हैं या इंपॉर्टेंट होते हैं, तो हम उनसे क्या करते हैं, अंडरलाइन करते हैं, तो ताकि जब जब हम उसे बाद में पढ़ें तो वो हमें जल्दी से मिल जाए। ठीक है, तो अंडरलाइन का मतलब क्या हुआ, रेखांकन कर देना। प्ले अप का मतलब क्या होता है कि उन चीज़ों से के साथ क्या करना, खेलना और उन्हें हाईलाइट करना। Antonyms क्या है इसके? प्ले डाउन। प्ले डाउन का मतलब होता है कि उसे डाउन करना, मतलब कि अगर वो हाईलाइटेड है तो उसे हाईलाइट से हटा देना। हम इसका एग्जाम्पल देखते हैं। The reporter sorry the report underscore the issues. जो रिपोर्ट है वो क्या करेगी, इश्यूज को अंडरस्कोर करेगी, उनको बल देगी, उन्हें हाईलाइट करेगी कि हमारे क्या क्या आगे चल के प्रॉब्लम्स हैं। हम नेक्स्ट वर्ड की तरफ मूव करते हैं। हमारा नेक्स्ट वर्ड है सरकम। ये एक वर्ब फॉर्म है। इसका मतलब होता है झुक जाना, मतलब कि यील्ड। Synonyms क्या है इसके? Give in, give way. Give in का मतलब क्या होता है कि अगर कोई पर्सन आ रहा है तो हमने उसको रास्ता दे दिया, वहां से हट गए। और गिव वे का मतलब होता है रास्ता देना या फिर दब जाना, किसी के आगे दब जाना। Antonyms क्या है इसके? रेजिस्ट। रेजिस्ट का मतलब होता है विरोध करना। अगर किसी ने हमसे कुछ कहा, अगर वो हमें ठीक नहीं लगा तो हमने क्या किया, रेजिस्ट किया, हमने उसका विरोध किया, हमने उसको मना किया कि नहीं, हम ये काम नहीं करेंगे। एग्जाम्पल में हम इसका यूज देखते हैं सेंटेंस में। We can not merely give up and succumb to despair. हम हम गिव अप नहीं करेंगे, हम झुकेंगे नहीं, मतलब कि हम ये जो डिस्पेयर है इसके लिए हम ना तो गिव अप करेंगे और ना ही उनके सामने झुक सकते हैं। हम नेक्स्ट वर्ड की तरफ मूव करते हैं। हमारा नेक्स्ट वर्ड है मैनीफोल्ड। ये एक एडजेक्टिव वर्ड है। इसका मतलब होता है अनेक, मतलब कि मैनी।
Synonyms क्या है इसके? न्यूमरस, मल्टीपल। न्यूमरस का मतलब होता है कई, मतलब कि कई प्रकार की चीज़ें होना, एक से ज़्यादा होना, और मल्टीपल का भी मतलब होता है कि एक से ज़्यादा चीज़ें होना, मल्टीपल। सिंग Antonyms क्या है इसके? अपोजिट वर्ड सिंगल। मल्टीपल का अपोजिट क्या हो गया? सिंगल। सिंगल का मतलब कि एक ही चीज़ है। हम इसका सेंटेंस में यूज़ देखते हैं। The implications of the decision were manifold. जो डिसीजंस थे उनके जो इम्प्लीकेशंस थे उन्हें क्या किया गया था? बहुत मैनी दे वर मैनीफोल्ड, मतलब कि वो बहुत ही ज़्यादा थे। तो ये थे हमारे आज के वर्ड्स, और कमेंट सेक्शन में हमने जितने भी वर्ड्स डिस्कस किए हैं उनके सेंटेंस आपको मेक करके बताने हैं, और इन वर्ड्स का आपको आपकी डेली कन्वर्जेशन और आपकी राइटिंग में यूज़ करना है, जिससे कि आपकी जो स्पीकिंग है और आपकी राइटिंग स्किल है वो इम्प्रूव होगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर टेलीग्राम चैनल की लिंक प्रोवाइड की गई है, जहां से आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर आप डायरेक्टली टेलीग्राम ऐप में जाकर स्टडी टाइम ओनली सर्च करेंगे तो आपको चैनल मिल जाएगा, जहां पर आपको इसका PPT and PDF form provide किया जाएगा। Thank you so much for the discussion.